नमस्कार प्रिय मित्रों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। दोस्तों, आज मैं आपको व्यापार में समस्त प्रकार की समस्याओं का विनाश करने के लिए एक महाप्रभावशाली यंत्र बनाना सिखाऊंगा। इस यंत्र को आप अपने घर में बनाकर सीधे हाथ में धारण कर सकते हैं या सिंदूर और घी से इसको आपकी दुकान में सामने की तरफ बना सकते हैं ताकि ग्राहक की सीधी नज़र इस पर पड़े। दोनों प्रकार की विधियों के बारे में आपको बताऊंगा। दोस्तों, इस यंत्र को बनाने के लिए आपको तीन सामानों की ज़रूरत पड़ेगी। एक भोजपत्र, अनार की कलम और थोड़ी अष्टगंध। यह यंत्र भोजपत्र के ऊपर अनार की कलम से और अष्टगंध की शाही से बनाया जाता है। ये तीनों ही चीज़ें बीस पच्चीस रुपए की किसी भी पंसारी के यहाँ से बड़े आराम से आपको मिल सकती है। पूरी जानकारी आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं बात को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं का समाधान चाहते हैं या बहुत अच्छी श्रेणी के गवर्नमेंट लैब सर्टिफाइड राशि रत्न खरीदना चाहते हैं तो हमारे यहाँ से सभी प्रकार के रत्नों की अंगूठियाँ बनाकर सिद्ध पूजा पाठ करके देश विदेश में भेजी जाती है। आप मुझे प्रातःकाल 10 बजे से लेकर रात्रि 9 बजे तक किसी भी समय कॉल कर सकते हैं। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, ये आप स्क्रीन पर देखिए, ये जो चार्ट आप देख रहे हैं, इस यंत्र को, इस चार्ट को जो का त्यों इतने खाने यही नंबर आपको भोजपत्र पर उतार देने हैं। यह यंत्र को आप किसी भी शुभ मुहूर्त में बना सकते हैं। तो ज्यों का त्यों बनाने के बाद में आपको मंत्र बोलना है, ओम दुम दुर्गायै नमः। इस मंत्र को कम से कम 108 बार आपको बोलना है। इसके बाद में आप इस को मोड़ करके ताबीज टाइप बना करके चांदी के ताबीज में सीधे हाथ में भर के उसमें सीधे हाथ में बांध सकते हैं, या आप इसको कपड़े में बांध कर भी अपने हाथ में बांध सकते हैं। दोस्तों, इस यंत्र के प्रभाव से समस्त प्रकार की व्यापारिक बाधाओं का नाश होता है और घर में पैसा बहुत ज़्यादा व्यक्ति के बढ़ता है, समस्त इच्छाएं व्यक्ति की पूरी होती हैं। दोस्तों, इस यंत्र को आप थोड़ा सिंदूर में शुद्ध देसी गाय का देसी घी मिलाकर आ, घर में किसी दीवार पर भी उकेर सकते हैं या आपकी दुकान में किसी दीवार पर आप इसको बना सकते हैं। ऐसा करने से आपकी दुकान में ग्राहक बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ेंगे, पैसे में बरकत रहेगी, आपका काम धाम आगे बढ़ेगा। बहुत महाप्रभावशाली यंत्र है, बहुत सटीक जानकारी है, इसका उपयोग आप ज़रूर करें। और मैं कामना करता हूं आज आप लोगों को आज की जानकारी अच्छी लगी होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब माय चैनल. मिलते रहेंगे ऐसी ही छोटी छोटी पर बेहद शानदार जानकारियों के साथ भविष्य में भी। तब तक के लिए नमस्कार।